अ, लेकिन हम लोगों का विशेषता क्या है? उन भगवान बुद्ध और हम लोगों को कैसे विशेषता मिलता है, कैसे मिलता है? हम लोगों को क्या आवश्यकता है?
भगवान, भगवान के
भगवान के पास जाना, उनके, उनके साथ संपर्क में रहना, उनके शरण में जाना, ये आवश्यकता क्या है?
हम लोगों के कि हम लोग बहुत दुख से हैं, हम लोगों के मन में बहुत सारा दुख है, वो हम लोगों का सारा दुख उनका धर्म से ही मिटा सकते हैं, उनका बताया मार्ग से ही मिटा सकते हैं।
हम, हमारे विचार उससे अलग है।
राग द्वेष मोह से लोग पीड़ित है, दुखित है।
नहीं, लोग उससे खुशी पा-, मिलता है।
नहीं। <laughs> लेकिन
लोग सचमुच लोग विश्वास नहीं करता है आदमी के पास दुख है।
जी।
सही
लोगों को पता नहीं है वो दुख में है,
जी। और
लेकिन कोई समय समय पर उन लोगों को बहुत प्रॉब्लम आता है। प्रॉब्लम आने के बाद उन लोग रोता है, बहुत शोक करता है, पीड़ा में रहते हैं। उसके बाद थोड़ा वो गाना बजा के फिल्म देकर फिर वो नॉर्मल होता है।
जी। अपना जीवन जी।
<laughs> उनको मालूम नहीं है ये अंदर दुख है।
अच्छा। दुख है। च- चार अपाय ना, चार अपाय का दुख।
है क्या? नहीं, उन लोगों के बारे में भी दुख नहीं,
जी।
ज्ञान
क्योंकि दुख सबसे मुश्किल है दुख का अर्थ मिलना,
जी।
दुख को समझना,
दुख को समझना सबसे मुश्किल है। इसीलिए भगवान ने बोधि वृक्ष के नीचे बैठकर बहुत कोशिश किया है, बहुत ज्ञान से खोज खोज उनका अपना ये गहरी गहरी ज्ञान से खोज खोज विचार करने लगा दुख क्या है। क्योंकि हम लोग जो नॉर्मल में बोलता है हम दुख, दुख है, लेकिन कभी-कभी शर्म लगता है दुख है, बोलना भी शर्म लगता है। कोई कोई लोग आकर बोलेगा हाँ कैसा है, आप लोग बोलते हैं क्या
खुशी से लें।
जी।
नहीं हम लोग पूरा अपसेट में है, दुख में है।
नहीं, मजा में है वो।
हाँ बोलते हैं ठीक है, बढ़िया है, कैसा है आपको।
जी।
<laughs>
मेरी मम्मी भी एक दिन बात करते समय बोल रही थी कि कहाँ दुख है, हम लोग तो खुशी से रहते हैं,
हम्म,
हाँ खुशी से रहते हैं।
<laughs> लेकिन
हम्म,
हाँ, क्योंकि दुख, दुख मतलब दुनिया में एक सच्चाई फैक्ट चीज है, वो स-, समझना बहुत मुश्किल है।
बचपन से रोते रह गए।
सिर्फ भगवान बुद्ध ने दुख के लिए नहीं बताया, उन्होंने दुख का कारण भी बताया और दुख के मुक्ति होने का सिस्टम भी बताया, मुक्ति भी बताया।
क्यों आम जनता को? आम जनता मतलब अनपढ़ जनता नहीं, सारा लोग, आ, और ब्रह्मा, देवा, देवता लोग, सब लोग दुख में हैं, लेकिन सब लोगों को पता नहीं है, उनको मालूम नहीं है दुख में है कि यस, क्योंकि इसका मतलब क्या है?
अवि-, अविद्या
अविद्या मतलब नहीं, इसका मतलब दुख नहीं जानता है।
हाँ, चार और सत्य का दुख नहीं जानता।
<laughs>
पहला ही नहीं जानता दुख।
ओ, दुख नहीं जानता है,
जी।
जी जी।
आ, दुख में है, दुख नहीं जानता है।
दुख में डूबा हुआ है, नहीं जानता।
इसका मतलब क्या है? हम लोगों को जो हमारा जीवन में हम लोग जो मनुष्य जीवन लाए हैं और हम लोगों को देखने से मन में खुशी आता है और आसक्त होता है, सुनने से खुशी आता है, आसक्त होता है, और, और, अ, आग्रहण करने से खुशी आता है, और रस कुछ स्वाद खाना खाने से खुशी आता है, और शरीर का वो स्पर्श से भी खुशी आता है। मन, मन, मन से हम लोग सोचता है, सोचने से भी खुशी आता है। खुशी आने के बाद हम लोग क्या करता है?
आसक्त होता है,
आसक्त होने के बाद क्या करता है?
उसकी परेशानी करने को।
पीछे जाता है। जाते समय बहुत कष्ट को हम लोगों के पास कष्ट आता है, और कष्ट का, कष्ट को संभालना पड़ेगा, लेकिन सामना करना पड़ेगा।
सामना करना, कष्ट का सामना करना, सामना करना पड़ेगा।
लेकिन कष्ट पर हम लोगों को रोता है, लेकिन मन में है वो, वो कष्ट दूर हो जाएगा, फिर खुशी आएगा।
जी। जी।
वो प्रॉब्लम है वो ठीक होगा, खुशी होगा। हम ज़्यादा प्रॉब्लम ज़्यादा समय तक है तो हम लोग इंतजार करता है हमेशा, क्या दो चीज, ये प्रॉब्लम कब खत्म होगा, खुशी कब आएगा।
कब खुश। जी।